प्राइमरी होगा, एक सेकेंडरी होगा। प्राइमरी फ़िल्टर वो होता है जो मोटी डस्ट को बाहर करता है और सेकेंडरी फ़िल्टर वो होता है जो उससे बारीक डस्ट को साफ़ करता है। तो मेनली दो टाइप के आपके फ़िल्टर हुए, एक होगा प्राइमरी और एक होता है सेकेंडरी। जब हम इस प्राइमरी और सेकेंडरी की बात करते हैं तो जो सेकेंडरी फ़िल्टर होता है वो फिर अलग-अलग प्रकार का होगा। तो अगर हम बात करें oil filter की, तो oil filter के अंदर सबसे नीचे पहले एक फ़िल्टर होता है प्राइमरी। प्राइमरी फ़िल्टर ऐसा होगा, इसके अंदर जाली लगी होती है और इसके बाद आएगा आपका सेकेंडरी फ़िल्टर। तो जो सेकेंडरी फ़िल्टर होता है वो दो प्रकार का होगा, इसमें एक होता है फुल फ्लो और एक होता है सेमी फ्लो। फुल फ्लो का मतलब ये होता है कि फ़िल्टर के अंदर से ही सारा ऑयल साफ होके आगे जाएगा, तो ये कहलाएगा आपका फुल फ्लो। और दूसरा होता है आपका सेमी फ्लो। सेमी फ्लो के अंदर एक पाइप लगा होता है बाईपास से। जब ये फिल्टर कुछ चोक हो जाए तो यहाँ पे वाल होती है, वो खुल जाएगी और कुछ तेल साइड से बिना साफ हुए अंदर जाएगा ताकि लुब्रिकेशन ना रुके। तो इस प्रकार का फिल्टर आपका कहलाएगा सेमी फ्लो। और जब पूरा का पूरा तेल इसके अंदर से छनके जाएगा तो कहलाएगा आपका फुल फ्लो। और ये जो फिल्टर है ये दो प्रकार के होंगे, एक होता है साफ होने वाले और एक होता है बदलने वाले। जिन फिल्टर को हम साफ करके दोबारा यूज़ कर सकते हैं वो तो ये होंगे आपके साफ होने वाले, और जिनको साफ नहीं किया जा सकता वो हैं बदले जाने वाले। तो साफ होने वाले फिल्टर जो भी हैं वो लोहे की जाली के बने होते हैं, जिनको डीजल या पेट्रोल से साफ करके दोबारा यूज़ कर सकते हैं। लेकिन जो बदले जाने वाले फिल्टर हैं वो आपके पेपर के बने होते हैं या कपड़े के होते हैं, जो कि साफ नहीं होते, उनको सर्विस टाइम पे आपको बदलना ही पड़ता है। तो ये था आपका oil filter. इसके बाद अगला पॉइंट है आपका एयर फिल्टर। जो एयर फिल्टर है वो आपके तीन प्रकार के होंगे। पहला होता है पेपर air filter. पेपर जो एयर फिल्टर है उसका जो प्रयोग है सामान्य आपने जो गाड़ियों में देखा होगा, जो गत्ते का या पेपर का जो फिल्टर बना होता है वो आपका कहलाएगा पेपर एयर फिल्टर। इसके बाद अगला पॉइंट होता है इसमें ऑयल सोल्ड फिल्टर। ये फिल्टर आपने बाइक वगैरह में देखा होगा, ऐसा होता है लोहे की जाली ऊपर। ये लोहे की जाली जो है ये आपकी कहलाएगी प्राइमरी फिल्टर। इसके नीचे फोम लगी होती है और उसकी दूसरी साइड में फिर लोहे की जाली होती है। तो लोहे की जो जाली होगी वो कहलाएगी प्राइमरी फिल्टर और इसके अंदर की जो फोम है वो कहलाएगी आपकी सेकेंडरी फिल्टर। और उस फोम को हम कुछ जो इंजन ऑयल है उससे थोड़ा सोल्ड किया जाता है, उसके ऊपर ऑयल लगाया जाता है जिससे कि नमी बनी रहे और इस प्रकार का जो फिल्टर है वो कहलाएगा आपका ऑयल सोल फिल्टर। इसके बाद आता है oil bath filter. Oil bath filter के अंदर जाली नुमा एक फिल्टर होता है जिसका आधा भाग ऑयल में डूबा होता है। इसे कहेंगे आप ऑयल बाथ फिल्टर, कि जिस फिल्टर का आधा भाग तेल में डूबा होगा और आधा उससे ऊपर होगा, तो जब हवा जाएगी तो हवा उसके अंदर से गुजर के जाएगी, तो जो डस्ट है वो आपका जो ऑयल था उसके अंदर मिलके वहीं रह जाएगी। तो एयर फिल्टर थे आपके तीन प्रकार के, paper air filter, oil sol paper sorry oil sol filter और ऑयल बाथ फिल्टर। अब तीसरे पॉइंट पे आपका आएगा फ्यूल फिल्टर। ये होता है आपका ईंधन को छानने के लिए। तो ईंधन को छानने के लिए वहीं आपका एक प्राइमरी और एक सेकेंडरी दो प्रकार के फिल्टर लगे होते हैं। इनसे पहले होता है आपका वाटर सेपरेटर। वाटर सेपरेटर हमेशा उल्टा लगा होता है। इसके लगाने का कारण ये होता है कि अगर टैंक में फ्यूल के साथ कुछ वाटर होगा तो जब वो वाटर इस वाटर सेपरेटर में आएगा तो ऊपर ऑयल होगा फ्यूल और नीचे आपका रहेगा वाटर, क्योंकि जो तेल है आपका फ्यूल है, जो ईंधन है वो पानी से हल्का होता है, इसलिए पानी नीचे हो जाएगा और आपका जो ईंधन है वो ऊपर चला जाएगा। ये आपका नीचे ड्रेन होता है, ड्रेन नट, इसको जब खोलेंगे तो नीचे से हम इसका पानी पानी बाहर निकाल देंगे। तो ये होता है आपका वाटर सेपरेटर। इससे आगे लगा होगा एक प्राइमरी फिल्टर और एक होगा आपका सेकेंडरी फिल्टर। तो सामान्यतः सिर्फ यही है जो कि आपके फिल्टर गाड़ी के अंदर प्रयोग किए जाते हैं।